आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जेईई मेन 2019 8 अप्रैल का फिजिक्स का क्वेश्चन। तो आपको गिवन है a converging lens of focal length 20 centimetre is placed between an object and a concave mirror of focal length 10 centimetre as shown in figure. The final image is, ठीक है, आपको फाइनल इमेज पे कमेंट करना है कि फाइनल इमेज क्या होगी। ओके, तो देखो ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये कॉन्केव लेंस, converging lens हो गया और ये कॉन्केव मिरर हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ तो आपको समझ आती होगी कि यहाँ से जो रेज निकलेंगी उनकी कहीं पे इमेज बनेगी, वो ऑब्जेक्ट की तरह काम करेंगी इस मिरर के लिए। फिर यहाँ से जो रिफ्लेक्शन के बाद मिरर निकलेंगी वो अगेन इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेंगी और फिर फाइनल इमेज प्रोड्यूस होगी, ठीक है। तो आ, सबसे पहले फॉर लेंस, ठीक है, लेंस के लिए finding I one, image one find करते हैं, ठीक है। I one यानी कि इमेज, फर्स्ट इमेज फाइंड करते हैं। तो वो क्या होगी, वो होगी देखो one upon V minus one upon U होता है जो वन अपॉन एफ के बराबर होता है। तो वन अपॉन वी जो होगा वो हो जाएगा one upon F plus one upon U, या मैं बोलूँ वी की value direct F U upon U plus F हो जाएगी, ठीक है। अब ये साइन के साथ रखने हैं, अब मैं इधर पॉजिटिव मान लेता हूँ, इधर नेगेटिव मान लेता हूँ, तो क्या होगा, focal length of biconvex lens होती है जो वो हमेशा पॉजिटिव होती है, तो मैं लिखूंगा ट्वेंटी, यू की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई माइनस फोर्टी, ठीक है, और डिवाइड कर दूंगा माइनस फोर्टी प्लस ट्वेंटी से, तो ये आ जाएगा आपके पास v की वैल्यू ट्वेंटी इंटू फोर्टी माइनस का डिवाइडेड बाय माइनस का ट्वेंटी, तो ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि फोर्टी पे बन गई इमेज, फोर्टी सेंटीमीटर पे। पॉजिटिव फोर्टी सेंटीमीटर, इसका मतलब यहाँ से फोर्टी सेंटीमीटर इधर कहीं यहाँ पे, ठीक है, ये फोर्टी सेंटीमीटर हो गया, यहाँ पे इमेज बन गई, ठीक है। चलो भाई बहुत अच्छी बात है। अब मैं इमेज के बारे में थोड़ा ये भी चेक कर लेता हूँ कि इमेज कैसी बनी है, ठीक है। तो जो मैग्निफिकेशन होता है वो क्या होता है, वो होता है v अपॉन यू लेंस के लिए, ठीक है। तो v हो गई 40 और u कितना है 40, तो भाई सेम इमेज बनी, वन आया, इसका मतलब क्या, जितनी ऑब्जेक्ट की इमेज है, जितनी ऑब्जेक्ट की लेंथ है, उतनी ही उसकी इमेज बन रही है। चलो तो ठीक है, आगे सॉल्व करते हैं अब इसको। आगे क्या करेंगे, आगे अब देखो अगर ये 40 पे आ गया तो इसकी डिस्टेंस यहाँ से 20 हो गई, ऑब्वियसली 20 हो गई क्योंकि 60 है बीच की डिस्टेंस, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ से इधर पॉजिटिव मान लेता हूँ, इधर नेगेटिव मान लेता हूँ, ठीक है, इस मिरर के लिए। तो क्या होगा, जब मैं ऐसा करता हूँ तो इसके लिए मैं मिरर के लिए फॉर्मूला लगाऊंगा, यानी कि फाइंडिंग आई टू, आई टू फाइंड कर रहा हूँ अभी मैं image two for mirror mirror के लिए कि मिरर के लिए इमेज कहाँ बनेगी, ठीक है। तो मिरर के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है one upon V is equals to one upon F minus one upon U, ठीक है। बस लेंस और मिरर में प्लस माइनस का अंतर होता है, यानी कि वी की वैल्यू जो होगी वो हो जाएगी F U upon U minus F, ठीक है। अब कॉन्केव मिरर की focal length हमेशा क्या होती है, नेगेटिव होती है, तो माइनस टेन रखूंगा, ठीक है। डिस्टेंस कितनी हो गई, माइनस टाइम ऑफ ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि देखो मैंने इधर नेगेटिव माना है, ओके। अब उसके बाद क्या करेंगे, u की वैल्यू क्या है, minus twenty minus of minus ten, ठीक है। तो अब इसको लिखेंगे तो भाई माइनस टाइम्स माइनस और माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो प्लस का आ गया 200 और डिवाइड करेंगे माइनस टाइम, ये हो गया आपका ट्वेंटी प्लस टेन यानी कि टेन, तो माइनस ट्वेंटी आ गया, ठीक है, माइनस ट्वेंटी आ गया। इसका मतलब अभी भी इमेज कहाँ बनी, यहीं पे बनी, ठीक है। मतलब कि, अ, यहाँ पे इमेज ही बनी, जहाँ पे ये था वहीं पे इमेज बनी। और देखो ये तो क्लियरली आपको दिखना चाहिए कि F is equals to क्या होता है, आर बाई टू, यानी कि इसकी रेडियस कितनी होगी, जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होगी वो कितनी होगी, ट्वेंटी, ठीक है। और ये कॉन्केव मिरर है इसलिए माइनस ट्वेंटी, क्योंकि हमेशा माइनस होती है focal length, तो रेडियस भी माइनस होगी, माइनस ट्वेंटी हो गई तो इसका मतलब ये तो इसके सेंटर पे रखा हुआ है, जब इसकी रेडियस माइनस ट्वेंटी है तो ये ऑब्जेक्ट तो इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा हुआ है। अब जब सेंटर पे जब ऑब्जेक्ट रखते हैं तो उसकी इमेज वहीं पे बनती है, ठीक है। अब ये क्या बन गया, ये इस लेंस के लिए बन गया है ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इधर की साइड मान लेता हूँ पॉजिटिव और इधर की साइड मान लेता हूँ नेगेटिव। तो अब लेंस के लिए क्या करूंगा, फाइनल इमेज फाइंड कर देता हूँ। तो मैं लिखूंगा finding I three for lens. अब लेंस के लिए जब फाइंड करूंगा तो लिखूंगा भाई one upon V is equals to one upon F plus one upon U, या फिर V is equals to F U upon U plus F, ठीक है। अब focal length कितनी है अपने पास लेंस की, गिवन है क्वेश्चन में, which is given to us as twenty centimetre, ठीक है। तो भाई मैंने लिख दिया ट्वेंटी इंटू यू की वैल्यू कितनी गिवन है, यू की वैल्यू मेरे पास आ जाएगी यहाँ से, देखो इधर मैं पॉजिटिव मान रहा हूँ, ठीक है, और इधर नेगेटिव, तो यू की वैल्यू आ जाएगी माइनस फोर्टी, ठीक है, माइनस फोर्टी आ गई, तो मैंने लिख दिया माइनस फोर्टी, डिवाइड करूंगा माइनस फोर्टी प्लस ट्वेंटी, ठीक है, यानी कि ट्वेंटी इंटू फोर्टी माइनस का और डिवाइड कर दूंगा माइनस ट्वेंटी से, यानी कि प्लस फोर्टी। अरे वाह, ये क्या हुआ, प्लस फोर्टी यानी कि जहां पे ऑब्जेक्ट था वहीं के वहीं आ गई वापस इमेज। तो देखो कितना तगड़ा सेटअप सेट किया हुआ है, पहले लेंस से रिफ्रैक्शन हुआ, फिर मिरर से रिफ्लेक्शन हुआ, फिर वापस लेंस से रिफ्रैक्शन हुआ, still the image is forming at the exact point where the object was situated initially. ठीक है, जहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट इनिशियली था वहीं के वहीं पे आपकी इमेज बन रही है। तो इस पे आपको कमेंट करना है। अगर आपको, आप बोल सकते हैं कि जो इमेज है, image will be formed, final image के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है, तो फाइनल लिखूंगा, final image will be formed at the same point, at the same point where object is situated initially, ठीक है, सिचुएटेड इनिशियली, जहां पे आपका ऑब्जेक्ट जो रियल में रखा हुआ है वहीं पे आपकी फाइनल इमेज बन जाएगी, ठीक है। अगर आपको यहाँ से we magnification find करना है तो आप लिख सकते हो v by you, तो v कितना हो गया, v आ गया आपका 40 और u कितना आ गया, u की वैल्यू आप लिख सकते हो यहाँ से u is minus forty, ठीक है, तो u is minus forty I guess, ठीक है, तो माइनस फोर्टी आ गया, तो माइनस वन आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया, इमेज जो है अभी उल्टी हो गई है, बस बनी उसी प्लेस पे है लेकिन इमेज क्या हो गई, इन्वर्ट हो गई है। सो बोल देंगे कि इमेज जो है वो inverted है, रियल है, उसी जगह पर बन रही है जहां पे ऑब्जेक्ट को रखा गया था, कितनी डिस्टेंस दूरी पे बन रही है, प्लस फोर्टी डिस्टेंस लेंथ से, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको स्पेसिफाई करनी थी और इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।